दोस्तों क्या आप भी Google Pay यूज करना चाहते हैं, जी पे इनेबल करना चाहते हैं, यूज करना चाहते हैं, तो Google Pay के अंदर एक नया एकाउंट कैसे बनाते हैं, वही आपके साथ सेयर करेंगे, क्या अकिरकार Google Pay के अंदर एक नया ID कैसे बनाया जाता है, आप एक नया एकाउं और यहां पर बिजली बिल भरना, बैंक में पैसे बेजना, पूरा प्रोसेस आपको पता चलेगा, तो सबसे पहले आपको बता देते हैं आपकी जानकारी के लिए, कि Google Pay के अंदर एक अभी नया ओफर चल रहा है, 2023 का, अगर आप इसमें नया एकाउंट बनाते हैं, तो आपक 50 रुपीज का कैस बैक मिल जाएगा, और उस कैस बैक से आप मोबाइल रिचार्ज कर सकते हैं, या अपने बैंक में भी ट्रांसपर कर सकते हैं, तो आपका जानकारी के लिए बता देते हैं, कि Google Pay का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, सबसे पहले आपको उस 50 रुपे का कैस बैक मिल जाएगा, अब आप इसे ओपन करिए, जैसे आप इसे डाउलोड करके ओपन करेंगे, यहाँ पर आपको अपने बैंक एकाउंट में जो मुवाइल नमबर लगा होगा, वो आप डाल देंगे, तो चलो हमारे जो बैंक में रजिस्टर है, वो मुव पर क्लिक करना है, जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, आपका मुवाइल नमबर यहाँ पर वेरिफाई होगा, उसके बाद थोड़ा सा वेट करना होगा, आपके सामने इस तरीके से पेज आएगा, आपके गूगल पे से एक OTP आएगा मुवाइल नमबर पर और वो आपका OTP भी आटोमेटिक फिलफ हो जाएगा, आप यहाँ पर देखेंगे कि आपका एकाउंट यहाँ पर बन गया है, बस आपका एकाउंट यहाँ पर तयार हो चुगा है, बस इसमें आपको बैंक एड करना होगा, तभी आप ट्रांजेक्शन को ले पाएंगे, या बैंक बैलेंस आपको इस पर टच करना है, जैसे आप इस पर टच करेंगे, तो यहाँ पर भी मिल जाएगा, एड बैंक एकाउंट आपको इस पर क्लिक करना है, जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, जो भी आपका बैंक एकाउंट होगा, वो आपको यहाँ पर सर्च कर लेना है आपका एक हैस में सेंड होगा आपके मुवाइल नंबर से आपके बैंक में और आपका बैंक एकाउंट वेरिफाई होगा यहां पर आपका थोड़ा सा समय लग जाता है कम से कम एक मिनट का या दो दो मिनट का भी लग सकता है तो आपका मुवाल नमबर वेरिफाई हो रहा है उसके बाद आपका बैंक एकाउंट यहां पर आपका एड हो जाएगा तो हम थोड़ा सा इंतजार कर लेए इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का वह यहां पर आ चुका है इसे यहां पर आपको यह करने है उसके बाद यहां पर मिल आएगा एकसपारी डेट आपका जो भी एटियम काड का एकसपारी डेट हो वह आपको यहां पर डाल देना है उसके बाद इस एरो पर क्लिक करना है तो हम यहां पर सारा डीटेल्स अपना फिलप करते हैं यहां पर सारा डीटेल्स अपना पर दिया है उसके बाद इस एरो पर क्लिक करेंगे जैसे आप इस एरो पर क्लिक करते हैं पर क्लिक करेंगे जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे थोड़ा सा आपको वेट करना होगा wait करने के बाद आपके bank की तरफ से एक OTP आएगा जैसा अभी आपको देखने को मिलेगा आपको OTP आच चुका है 86, 91, 98 तो हम यहाँ पर डालेंगे 86, 91, 98 OTP यहाँ पर सही है उसके बाद write करेंगे write करने के बाद आपके समने आज आएगा set 6-digit UPI pin यहाँ पर आपको अपना UPI pin set करना है जो भी आप UPI pin बनाना चाहते हैं इस तरीके से अपना UPI pin बना लेंगे यहाँ से आप write करेंगे आपको अपना वही UPI pin यहाँ पर confirm करना है जो आपने अभी बनाया हुआ है तो हम यहाँ से अपने bank account का UPI pin एक strong बना लेते हैं इसे हम यहाँ से cut करेंगे और अपना एक नया UPI pin बना लेते हैं ताकि किसी को पता न चले तो आपको भी एक ऐसा UPI pin बनाना है ताकि किसी को पता न चले क्योंकि जब भी आप कहीं पर भी पैसे transfer करेंगे mobile recharge करेंगे तो यही आपको pin डालना पड़ेगा तो आपना UPI pin set कर लेते हैं मैंने अपना UPI pin set कर लिया है आपको अपना फिर से Google पे open करना है इस तरीके से आपका Google पे open हो जाएगा यहाँ पर आपको इसे एक बार reference कर लेना है उसके बाद नीचे आना है मिल जाएगा आपको check bank balance आपको इस पर click करना है जैसे आप इस पर click करेंगे आप यहाँ पर आपको अपना UPI pin डाल देना है जो भी आप set करें थे या आपने जो भी बनाया था और जैसे हम यहाँ पर डाल देते हैं जो मैंने यहाँ पर set किया हुआ है मैंने अपना UPI pin डाल दिया है उसके बाद right पर click करेंगे जो भी आपका balance होगा आपके bank में वो यहाँ पर so हो जाएगा या तो आपको एक minute या दो minute का इंतिजार करना है फिर आपका balance जो भी होगा वो यहाँ पर so हो जाएगा उसके बाद आप बात करेंगे यहाँ पर mobile का recharge कैसे करेंगे पैसे transfer कैसे करेंगे बिजली का bill कैसे बरेंगे या आप bank में कैसे transfer करेंगे तो पैसे transfer करने का सबसे बढ़िया आसान तरीका है यहाँ पर scan करके QR code को भेज सकते हैं या आप उसके contact number पर भेज सकते हैं या bank में या आप उसके UPI ID या UPI number में इस पर मैंने already एक video बनाया हुआ है क्या किरकार पैसे कैसे transfer किया जाते हैं गूगल पैसे पांच तरीके हैं गूगल पैसे पैसे transfer करने का उसके बाद mobile का recharge कैसे करेंगे तो यहाँ पर मिल जाएगा mobile recharge करना है तो यहाँ से कर सकते हैं इस पर भी मैंने already video बनाया है कि mobile recharge कैसे करते हैं चाए जियो का हो, बोडा फोन का हो, एटल का हो, बियसनल का हो कोई भी SIM हो उसके बाद आप बिजली का बिल कैसे भरेंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा DTH और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा एक option see all का, आपको इस पर click करना है जैसे आप इस पर click करेंगे यहाँ पर आपको नीचा आना है, मिल जाएगा electricity, आपको इस पर click करना है यहां से आप bill जमा कर सकते हैं इस पर भी मैंने एक already वीडियो बनाया हुआ है अगर हम इस वीडियो में बताएंगे तो यह वीडियो लंबा हो जाएगा और आपको अच्छे से पता भी नहीं चलेगा आप बाद में उन वीडियो को जरूर चेक आउट कर लेना तो हम आपको फिर से बता देते हैं कि अगर आप एक नया एकाउन बना रहे हैं तो वीडियो के डिस्क्रिशन में लिंक मिल जाएगा उस पर क्लिक करके डाउनलोड कर लिजिए तो आपको आप टो फिप्टी रूपीज का कैस बैक भी मिल जाएगा तो मिलते हैं नेस्ट वीडियो में इस वीडियो के लिए इतना